तो आज हम बात करेंगे बबुला रिस्ट के बारे में अब ये बबुला रिस्ट के क्या फाइदे हैं कैसे लिना है क्या इंगिडेंस हैं ये सारी जानकारी जो है आज किस वडियो में आपको दूँगा दोस्तों ये जो बबुला रिस्ट है ये Classical Ayurvedic Medicine है देखे बहुत सारी कंपनिया जो है इससे बनाती है तो आप चाहें तो किसी भी अच्छी कंपनिया का ले सकते है इससे आप जो Ayurvedic Medical Store होते हैं वहाँ से आप इससे खरी सकते है और इंगिडेंस के अगर हम बात करें यानि कि ये बबूला रिस्ट में क्या-क्या जीजें सामिल की गई हैं अगर इसकी बात करें तो इसमें जो है बबूल चाल, धाएफूल, पिपली, नाक केसर, लॉंग आदिस प्रकार से इंगिडें जो हैं इसमें सामिल किये गए हैं जिसे ये बबूला रिस्ट है वो बनाए गया है तो फाइदों के अगर हम बात करें तो देखे सबसे पहले अतिसार के रोग में यानि कि लूज मोसन, दस्त जब लग जाते हैं तो ऐसी कंडिशन में यह मेडिशन विसेज रोप से फाइदा करता है इसके लावा यह जो मेडिशन है खासी की समच्चा में, दमा यानि अस्तमा के रोग में इसके लावा ब्रॉंकाइटिस, टीबी उसमें भी फाइदा करती है आपके रेस्पिरेटरी हेल्थ कले काफी अच्छी है आपके लंग्स, फेफ़रों के स्वास्त को बहतर बनाने में मदद करती है इसके लावा यह ब्लेड को प्यूरिफाई करती है खोन को सुद्ध करने का काम भी करती है इसके लावा मूत्र रोग उसमें ही फाइदा करती है इसके लावा अगले फाइदे के बारे में बात करें तो चर्म रोगों में ही फाइदा करती है इसकी इन डिजीज में जो है फाइदा करती है तो इस प्रकार से जो हैं इसके फाइदे हैं अब अगर इसके डोस की बात करें तो 15 से 30 ml आप एक दिन में 2 बार तक हो ले सकते हैं जैसे कि माल लीजी अगर आप 30 ml लेते हैं तो आपको उसमें उत्रही पानी यानि 30 ml ही पानीमला का लेना है या फिर आप 15 ml लेते हैं तो आपको उसमें उत्रही पानी यानि 15 ml ही पानीमला का लेना है यानि same quantity में आपको पानी मला का जो है लेना होता है और इसे आप जो है खाने के बाद है हो ले सकते है इसे male female कोई भी ले सकता है लेकिन अगर बात करें बच्चों की तो बच्चे को देने से पहले डोक्टर से सलाह ले क्योंकि देखे डिपेंड करता है कि बच्चे की उमर कितनी है इसके लावद जो male male pregnant है वे भी से ले से पहले डोक्टर से सलाह ले और side effect की अगर हम बात करें तो इसका ऐसा कोई side effect नहीं है लेकिन फिर भी कुछ health में issue लगता आपको इसे लेने के बाद तो आप इसे लिना है वो बंद भी कर सकते हैं और इदिक जानकारी के लिए आप डोक्टर से भी सलाह हो ले सकते हैं तो दोस्तो ये थी बबुलारिस्ट के बारे में जानकारी फिर भी कोई सवाल है आपका कुछ पूछना चाहते हैं आप तो आप मुझे कॉमेंट्स के दोरा भी पूसकते हैं दोस्तो वीडियो गर आपको पसंद आई हो तो लाइक करें और अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे मेरे नाम है जितेश और आपने इस वीडियो को इतना कीमती समय दिया उसके लाब का बहुत बहुत धन्यवाद